Good afternoon class,
Good afternoon sir.
कैसे हो आप लोग?
Good afternoon.
सर ठीक है।
Sir.
सब लोग ठीक ठाक हो, है ना? बढ़िया। तो Percentage टाइप थ्री तक हम लोग डिस्कस कर चुके हैं।
नहीं सर।
अब बात करते हैं Percentage टाइप फोर का। और जिस बच्चे का जो भी एग्जाम है, सीरियस होकर आप लोग पढ़ाई करो, ठीक है। बाकी मेरे से जितना मैक्सिमम पॉसिबल हो रहा है मैं आपके लिए कर रहा हूँ और आराम आराम से हर चीज आपको पढ़ा रहा हूँ। एक एक क्वेश्चन को तीन तीन चार चार मेथड से डिस्कस कर रहा हूँ कि आपको एक बार पढ़ने के बाद फिर दोबारा पढ़ना ना पड़े। तो इससे ज्यादा वक्त नहीं खराब करते, आते हैं टॉपिक पे। आप लोग अपने कॉपी पेन उठाओ और लिखो Percentage टाइप फोर, और Percentage टाइप फोर का नाम लिखना है Percentage अंतर पर आधारित प्रश्न। देखो यहाँ पे हम लोग परसेंट डिफरेंस की बात करेंगे। अंतर मतलब क्या होता है? डिफरेंस। यानी आप कह सकते हो कि problems based on percentage difference. Percentage difference पे ये क्वेश्चन होगा, ये अलग टाइप का होगा। तो हम लोग आते हैं क्वेश्चन पे, एक क्वेश्चन पहले डिस्कस करते हैं, एक क्वेश्चन को देखते हैं, समझ आएगा। हाँ, आपके देखो स्क्रीन पर एक क्वेश्चन आ रहा है, है ना। इस क्वेश्चन को एक बार पहले हम लोग पढ़ते हैं और देन इसको डिस्कस करते हैं। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन में कह रहा है कि किसी परीक्षा में एक विद्यार्थी को अट्ठाईस परसेंट अंक प्राप्त होता है। पहले लाइन का मतलब मैं आपको समझाता हूं, ठीक है। किसी परीक्षा में एक विद्यार्थी को अट्ठाईस परसेंट अंक प्राप्त होता है। इसका मतलब है कि एक स्टूडेंट है जो एग्जाम देता है और एग्जाम के बाद उसको अट्ठाईस परसेंट नंबर उसका आता है। अब एग्जाम के बारे में तो आप लोग से अच्छा कोई नहीं जानेगा, है ना। एग्जाम टोटल कितने मार्क्स का होता है, तो आप बोलोगे कि Percentage में हंड्रेड परसेंट का एग्जाम होता है। तो एक बच्चा ऐसा है जो एग्जाम दिया और हंड्रेड परसेंट में से उसका अट्ठाईस परसेंट नंबर आया और उसके बाद कह रहा है कि और वह बारह अंकों से फेल हो जाता है। तो आप मुझे एक बात बताओ कि अगर मैं इसमें बारह नंबर प्लस कर दूं तो ये बच्चा पास हो जाएगा? हाँ या ना में आंसर करना। अगर एक स्टूडेंट को अट्ठाईस परसेंट नंबर मिलता है और अगर वो बारह नंबर से फेल हो गया है तो अट्ठाईस परसेंट जो नंबर है उसमें बारह नंबर अगर मैं जोड़ दूं तो मैं ये कह सकता हूं कि ये जो दोनों का सम है ये उस एग्जाम का पासिंग मार्क्स है, यानी इतने में वो बच्चा पास हो जाएगा।
जी सर।
भाई सीधी सी बात है कि अगर आपने कोई एग्जाम दिया, आपको अट्ठाईस परसेंट नंबर मिला और आपने ये कैलकुलेट किया कि बारह नंबर और होता तो हम पास हो जाते, तो बारह नंबर अगर आपको और दे दिया, मैंने तब प्लस कर दिया, तो आप कह दो कि भैया हम पास हो गए। अट्ठाईस परसेंट प्लस बारह मिलकर बनेगा क्या? पासिंग मार्क्स उस एग्जाम का। अब आगे बात करते हैं। अब कह रहा है कि उसी परीक्षा में एक दूसरे स्टूडेंट्स को थर्टी परसेंट नंबर प्राप्त होता है। तो अब ये स्टूडेंट दूसरा है, ये एक दूसरा बंदा है जिसको कितना परसेंट नंबर मिला है?
थर्टी।
थर्टी परसेंट। एग्ज़ाम वही है, एग्ज़ाम दूसरा नहीं, एक ही एग्ज़ाम की बात कर रहा है। कह रहा है कि थर्टी परसेंट अंक प्राप्त होता है और वह छह अंकों से फेल हो जाता है। तो इसको और कितना नंबर मैं दे दूँगा? छह नंबर अगर मैं इसको दे दूँ तो मैं कह सकता हूँ कि ये भी पास हो गया, पप्पू पास हो गया। एक 28 परसेंट प्लस बारह पे पास हुआ और एक 30 परसेंट प्लस छह पे पास हुआ। तो ये भी पासिंग मार्क्स है उस एग्ज़ाम का और ये भी पासिंग मार्क्स है। तो आप कह सकते हो कि ये दोनों इक्वल होगा। हाँ या ना में आंसर करो। समझना है, जब तक समझ नहीं आएगा आपको नहीं बोलना है। अगर समझ आता है तो बोलना है कि हाँ सर समझ आया। और इसमें कुछ है नहीं, ये बहुत इजी टाइप है। आप पहले बताओ कि 28 परसेंट प्लस बारह और 30 परसेंट प्लस छह को अगर हम बराबर कर रहे हैं तो ये इक्वल होगा कि नहीं?
Yes sir.
होगा, ठीक है। अब देखो कि जब ये दोनों बराबर होगा तो इस 28 परसेंट को अगर मैं उधर ले जाऊँगा तो 30 परसेंट और ये उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो डिफरेंस कितने परसेंट का आएगा? दो परसेंट का आएगा। 30 माइनस अट्ठाईस, बोलो।
Yes sir yes sir.
और ये सिक्स इधर आएगा तो 12 माइनस छह कितना हो जाएगा? छह।
छः हो जाएगा।
यानी इस आ, समीकरण से आपको ये पता लग गया कि इस क्वेश्चन में दो परसेंट की जो वैल्यू है वो कितने के बराबर है? छह के बराबर है। तो आप ये कह सकते हो कि वन परसेंट की वैल्यू जो होगा वो तीन के बराबर होगा।
जी सर।
तो हो गया आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। अब देखो कि इसमें पूछा क्या है। पूछा है कि परीक्षा कुल कितने अंकों की ली गई। तो परीक्षा कितने परसेंट का होता है पहले ये बताओ। सौ परसेंट का। तो अगर एक परसेंट का मान अगर आपके सवाल में तीन आ रहा है तो आप बताओ कि इसका आंसर क्या होना चाहिए।
सौ परसेंट।
सौ परसेंट का मान कितना हो जाएगा?
तीन सौ।
तो अगर एक परसेंट का मान तीन है तो आप बोलोगे कि सौ परसेंट का मान तीन सौ हो जाएगा। तो एक आंसर आपका तीन सौ होगा। बातें बहुत आसानी से आपको समझ आ रहा होगा, इस सवाल में दम नहीं है, इसलिए इसको फटाफट करो। आज आपको टाइप फाइव भी पढ़ाऊँगा तो इसलिए फास्ट करो। अब कह रहा है कि परीक्षा में सफल होने के लिए कितने अंकों की आवश्यकता होगी, यानी कि अगर परीक्षा में पास होना है तो आपको कितना नंबर लाना है। तो देखो, अगर एक परसेंट का मान तीन है, मैं आपसे कहूँ कि तीस परसेंट का मान बताओ, तो आप बताओ कितना होगा। एक परसेंट का मान अगर तीन रुपया है या तीन है तो तीस परसेंट का मान कितना आएगा?
नब्बे।
नब्बे।
नब्बे। तो नब्बे यहाँ लिख दो। तो क्या किसी को अगर तीस परसेंट नंबर आ जाए तो वो पास होगा? नहीं, उसको छह नंबर और चाहिए। तो नब्बे नंबर जो है वो तीस परसेंट का मान है और छह नंबर उसको और अगर मैं दे देता हूँ तो वो बंदा पास हो जाता है। तो आप कह सकते हो कि इस एग्ज़ाम में पास होने के लिए आपको 96 नंबर चाहिए और जो एग्ज़ाम हुआ है वो कुल मिलाकर 300 नंबर का हुआ है। अब आप देखो कि ये आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आया कि नहीं।
फटाफट बताओ, सॉल्यूशन देख लो, ऐसे सोचना है। इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपके पेपर में आएगा तो इस तरीके से सोचोगे, आराम से आंसर मिलेगा। इंग्लिश में आप क्वेश्चन को पढ़ सकते हो, मैं एक बार पढ़ दे रहा हूं। क्वेश्चन में कह रहा है कि a student gets 28% marks in an examination and fails by 12 marks. ये वाला लाइन है यहां तक, ठीक है। Another student gets, uh, gets 30% marks in the same examination and fails by 6 marks. 6 number से फेल हुआ। देन आपको फाइंड करना है कि how many marks were taken in the examination, पूरा एग्जाम कितने नंबर का हुआ और how many marks will be required to pass the examination, exam को पास होने के लिए आपको कितने नंबर की जरूरत होगी। ये दो सवाल पूछा था। आप एक बार बोल दो कि हाँ या ना, अच्छे से समझ आया नहीं, या फिर मैं आगे बढ़ूं, या कहो तो इसको एक दूसरे तरीके से आपको एक्सप्लेन करूं, क्योंकि ये तरीका सबसे बेस्ट माना जाता है। जो मैंने आपको मेथड अभी बताया ये बेस्ट है, जो कमजोर से कमजोर बच्चों को ये मेथड समझ आ जाता है कि 28% नंबर मिला, 12 नंबर से बंदा फेल हुआ तो 28% में 12 नंबर जोड़ दिया, और एक दूसरा बंदा 30% नंबर पाया और वो 6 नंबर से फेल हुआ तो 30% में 6 जोड़ दिया, ये भी पास हो गया, ये भी पास हो गया, तो दोनों पास हो गए तो दोनों का नंबर बराबर हो जाएगा। बराबर करने के बाद Percentage को एक तरफ, नंबर को एक तरफ करोगे, 1% का मान मिल जाएगा। जब आपको 1% का मान मिल गया तो आप 100% का मान निकाल दोगे तो परीक्षा का टोटल मार्क्स पता लग जाएगा, और अगर 30% का मान निकालकर उसमें 6 जोड़ दोगे तो आपको पासिंग मार्क्स भी मिल जाएगा। आप यहां से भी निकाल सकते थे कि 1% का मान 3 है तो 28% का मान क्या होगा, तो 28% की वैल्यू निकालकर उसमें 12 जोड़ दोगे तब भी आपको उतना ही मिलेगा 96, क्योंकि दोनों बराबर है। बातें अच्छे से समझ आ रही होंगी, इस बात की मैं आपसे उम्मीद कर सकता हूं, और मैं चाहता हूं कि इस क्वेश्चन को हम लोग आगे बढ़ाएं। ये बेस्ट मेथड है, आपको एग्जाम में इसी से करना है, दूसरा सीखने के बाद भी आपको करना इसी से है, यही फॉलो करना है जो मैंने आपको बताया। आगे बढ़ जाऊं,
Yes sir.
ठीक है, चलो इसको मैं रफ करता हूं और उसके बाद हम लोग इस पे क्वेश्चन नंबर एक टू लेता हूं।
जी सर।
कौन है, कैसी आवाज आ रही है, मत करो ये सब, क्लास में शांति बनाए रखो, बहुत अच्छे से समझ आएगा आप लोग को। ये क्लीन नहीं हो रहा है, क्या बात है, कुछ तो पंगा है। चलो ऐसे मिटा देता हूं। अब आता हूं मैं क्वेश्चन नंबर टू पे, एक इसी पे और क्वेश्चन की हम लोग प्रैक्टिस करते हैं और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो आपके एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन नंबर टू मैं लेता हूं और वो देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर टू।
आ गया क्वेश्चन नंबर टू आपके स्क्रीन पे चेंज हो चुका है, आप इसको देख सकते हो। देखो क्वेश्चन को पढ़ते, क्वेश्चन में कह रहा है कि किसी परीक्षा में एक विद्यार्थी को 32 परसेंट अंक प्राप्त होता है और वह चार अंकों से फेल हो जाता है। तो आप बताओ कि इसको कैसे लिखोगे? सॉरी, कैसे लिखोगे इसको, जल्दी से बताओ।
बत्तीस
जैसे ये लाइन लिखा है कि किसी परीक्षा में एक विद्यार्थी को 32 परसेंट अंक प्राप्त होता है और वो चार अंकों से फेल हो जाता है, तो इस लाइन को अगर हम मैथमेटिक्स में लिखें तो क्या लिखेंगे? अभी जैसे मैंने बताया था, पहला स्टूडेंट है, ये फर्स्ट स्टूडेंट है, और अगर ये चार नंबर से फेल हुआ है तो आप लिखोगे 32 परसेंट और प्लस फोर। यस और नो? इसमें तो किसी बच्चे को कोई डाउट नहीं होगा, अभी बताया था। अब कह रहा है कि उसी परीक्षा में एक दूसरे विद्यार्थी को 35 परसेंट अंक प्राप्त होता है, लेकिन ध्यान देना यहाँ पे लिखा है कि और वह पांच अंकों से पास हो जाता है।
yes.
इससे पिछले सवाल को अगर आप ध्यान से पढ़ो तो दोनों का जो Percentage था उसमें हमने प्लस किया था क्योंकि दोनों स्टूडेंट फेल हुए थे, लेकिन इस क्वेश्चन में एक स्टूडेंट पहला फेल हुआ है, चार नंबर से फेल हुआ है, लेकिन जो दूसरा विद्यार्थी है, जो दूसरा स्टूडेंट है सेकंड, उसको 35 परसेंट नंबर मिला है, लेकिन वो आपका पांच नंबर से पास हो गया है। तो पास का मतलब कि मुझे इसमें से घटाना पड़ेगा। आप खुद सोचो कि किसी एग्जाम में अगर पासिंग मार्क्स से आपका पांच नंबर ज्यादा आ जाए तो पासिंग मार्क्स पे आने के लिए आप पांच माइनस करोगे तभी तो पता लगेगा कि पासिंग मार्क्स कितना है। तो अगर ये स्टूडेंट फेल हुआ है, बत्तीस परसेंट नंबर लाकर चार नंबर से फेल हुआ है तो चार प्लस कर दिया, और ये बच्चा पैंतीस परसेंट नंबर लाकर पांच नंबर से पास हो गया है तो पांच माइनस कर दूंगा तो ये दोनों क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। बातें सबको समझ आ रही है?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, ये बत्तीस परसेंट उधर जाएगा तो सब्ट्रैक्ट होकर पैंतीस में से बत्तीस घट जाएगा तो कितना बचेगा, तीन परसेंट, पैंतीस माइनस बत्तीस, और ये पांच जब इधर आएगा तो फोर और ये प्लस फाइव नाइन हो जाएगा।
Yes sir. Nine हो जाएगा।
तो आप कह सकते हो कि इस क्वेश्चन में तीन परसेंट की वैल्यू नौ है, तो मैं आपसे अगर ये पूछूं कि वन परसेंट की वैल्यू कितना होगा, अगर तीन परसेंट की वैल्यू नौ है तो वन परसेंट की वैल्यू इसमें भी तीन आएगा।
तीन हो जाएगा। जी सर।
ठीक है, आपसे पूछा है कि परीक्षा कुल कितने अंकों की ली गई, इसका मतलब कि आपको कितने परसेंट का मान निकालना है, सौ परसेंट का।
सौ परसेंट का।
कुल अंकों की बात कर रहा है तो सौ परसेंट के बराबर होगा, तो एक परसेंट का मान तीन है, तो इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर है कि परीक्षा कुल तीन सौ नंबर का लिया गया है, इसमें कोई डाउट नहीं आना चाहिए। बट जब ये पूछ रहा है कि परीक्षा में सफल होने के लिए कितने अंकों की आवश्यकता होगी, तो देखो इससे भी आप सफल होने का नंबर निकाल सकते हो या आप इससे भी निकाल सकते हो। बताओ मैं किससे निकालूं, इससे कि इससे?
जिससे कहोगे उससे बता दूंगा, दोनों से सेम नंबर आएगा। चलो इस बार इससे निकाल लेता हूं। अगर वन परसेंट की वैल्यू तीन है तो बत्तीस परसेंट का वैल्यू क्या होगा आप बताओ। एक परसेंट का मान तीन है तो बत्तीस परसेंट का मान नाइन्टी सिक्स होगा।
Yes sir.
तो आप लिखोगे इसके आंसर में कि 96 तो नंबर आपका 32 परसेंट हो गया और ये चार नंबर से फेल है तो इसको अगर हम चार नंबर और देंगे तो ये लड़का पास हो जाएगा।
जी सर।
तो इस तरीके से पासिंग मार्क्स कितना है इस एग्जाम का? सौ नंबर।
सौ।
अगर आप यहां से निकालते तो देखो एक परसेंट का मान तीन है तो पैंतीस परसेंट का मान निकालते तो एक सौ पांच आता और उसमें से इस बार पांच घटाना पड़ता तो इसका भी पासिंग मार्क्स आपका हंड्रेड आता। तो आप चाहे इस वाले ब्रैकेट से निकाल लो या फिर इस वाले ब्रैकेट से निकाल लो, दोनों बच्चा का मार्क्स जो है पासिंग मार्क्स के आपने बराबर किया है तो यहां से भी वही आएगा, यहां से भी वही आएगा। तो इतना समझदार आप हो कि किसी एक को सॉल्व करेंगे तो पासिंग मार्क्स मिलेगा और अगर एक परसेंट की वैल्यू मिल गया तो सौ परसेंट का मान निकालेंगे तो वो हमारा एग्जाम का टोटल मार्क्स होगा। तो बोलो यहां तक बातें आपको समझ आई हैं?
Yes sir.
ठीक है, तो ये आपका टाइप फोर का Percentage चेंज पर दो क्वेश्चन था जो आपको मैंने समझा दिया। अब बात करते हैं अगले टाइप की, टाइप फाइव की, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप है और उस टाइप का नाम है मिश्रण पर आधारित प्रश्न। तो मैं आपके स्क्रीन पर ले आता हूं, उसको आप देखो और पहले समझो फिर आगे बढ़ते हैं। मिट गया सब? ठीक है, आते हैं अगले टाइप पे। हाँ देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Percentage टाइप फाइव। क्या लिखा है भाई? Percentage टाइप
फाइव।
कहाँ गया, रुको, हाँ Percentage टाइप फाइव आपका अगला टाइप होगा Percentage का, जिसका नाम मैंने क्या लिखा है, मिश्रण पर आधारित।
प्रश्न।
पढ़ो इसको, मिश्रण पर आधारित प्रश्न। मिश्रण की मतलब क्या होता है? मिक्सचर। मिक्सचर को हम क्या बोलते हैं? मिश्रण बोलते हैं। ठीक है, तो आते हैं क्वेश्चन पे और बात को समझते हैं कि किस टाइप का क्वेश्चन आपके पेपर में मिश्रण पर आधारित Percentage में मिश्रण पर किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है और उसको हमारा लगाने का मेथड क्या होगा।
Yes sir.
तो देखो आपके स्क्रीन पर इसका पहला क्वेश्चन आ रहा है। मैं पेन सेलेक्ट कर लेता हूं और उसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं। देखो क्वेश्चन को मैं रीड करता हूं। क्वेश्चन में कह रहा है कि 15 लीटर नमक और पानी के घोल में चार परसेंट पानी मिला हुआ है, फोर परसेंट उसमें पानी है। ये गड़बड़ हो गया, यहाँ पानी नहीं होगा, इसको काट दो, क्वेश्चन गलत टाइप हो गया। चार परसेंट पानी की जगह लिखो कि चार परसेंट नमक मिला हुआ है, पानी ज्यादा होगा घोल में और नमक कम होगा। ठीक है, काट लोगे ना, सही कर लोगे उसको।
जी सर।
तो इंग्लिश में जब कट होगा तो यहाँ पे वाटर की जगह क्या हो जाएगा? सॉल्ट। क्या होगा? सॉल्ट।
सोल
सॉल्ट मतलब नमक। बाकी चीजें सही है। पढ़ते हैं फिर से। पंद्रह लीटर नमक और पानी के घोल में फोर परसेंट नमक मिला हुआ है। कह रहा है कि मिश्रण को गर्म करके तीन लीटर पानी वाष्पित करा लिया जाए तो मिश्रण में नमक की Percentage कितनी होगी, ये सवाल है। इंग्लिश में पढ़ देता हूं। fifteen litre of salt and water solution is mixed with four percent salt. If three liter of water is evaporated by heating the mixture, then what will be the percentage of salt in the mixture? मैं समझाता हूं कि क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा और इसका क्या मतलब है, ध्यान से देखो भाई। अगर आपके पास कोई नमक और पानी का घोल बनाओगे तो मान लो कि एक ये बर्तन है, समझना ध्यान से बात को, इसमें आपका एक मिश्रण है जो कितना लीटर है, पंद्रह लीटर है। तो इसमें पंद्रह लीटर का आपने एक मिश्रण बना लिया है और इसमें मिश्रण किस चीज का है, तो आप बोलोगे सॉल्ट प्लस वाटर का है। इस मिश्रण में क्या है, नमक है और पानी है।
पानी।
ठीक बात समझ पा रहे हो? तो पंद्रह लीटर नमक और पानी के घोल में कह रहा है कि चार परसेंट नमक है। तो आप बताओ कि अगर ये सॉल्ट का Percentage फोर परसेंट होगा तो पानी इसमें कितना परसेंट होगा? अगर नमक चार परसेंट है तो पानी का Percentage क्या है इसमें, इस बर्तन में?
Ninety six percent.
छियानवे परसेंट, क्योंकि दोनों मिलकर कितना होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। भाई हमारे पास अगर एक बर्तन में मिश्रण है तो वो पूरा बर्तन हमारा सौ परसेंट होगा। अब उसमें ये बता दिया कि चार परसेंट ही नमक मिलाया है मैंने, तो आपके दिमाग में अपने आप एक मैसेज मिलना चाहिए कि चार परसेंट अगर नमक है और ये दो ही चीज का मिक्सचर है तो इसमें छियानवे परसेंट जो है उसमें वो पानी है। और ये घोल टोटल कितना है, पंद्रह लीटर है। टोटल घोल मिलकर कितना है, लीटर में पंद्रह है, Percentage में ये चार है और ये छियानवे। तो यहां तक आपने क्वेश्चन को सॉल्व करके और उसका फिगर बना लिया। अब क्वेश्चन में ये कह रहा है कि मिश्रण को गर्म करके, मतलब कि इसको हीट कर रहा है, इसको क्या किया, गैस पे रख दिया और ये गर्म होने लगा। आपको पता है कि पानी और नमक के घोल को जब आप गर्म करोगे तो क्या होगा इसमें, तो कह रहा है कि तीन लीटर पानी वाष्पित करा लिया। तो पानी क्या होता है कि भाप बनकर उड़ जाता है। तो आप बताओ कि जब इसको वाष्पित करा लोगे तो जो फाइनल मिक्सचर होगा उसमें नमक तो रहेगा ही रहेगा और पानी भी रहेगा, क्योंकि पूरा पानी नहीं उड़ा है। उसने कहा कि गर्म करके तीन लीटर पानी वाष्पित करा लिया। तो आप बताओ कि जो पंद्रह लीटर का सॉल्यूशन था अब वो कितना लीटर हो जाएगा,
बारह।
बारह लीटर।
बारह लीटर, क्योंकि तीन लीटर पानी उसमें से वेपोराइज्ड हो गया है, उड़ गया है।
अब कह रहा है इसमें कि वाष्पित करा लिया जाए तो मिश्रण में नमक की Percentage क्या होगी, यानी कि अब इस 12 लीटर में ये जो नमक है इसका Percentage क्या है, ये सवाल आपसे पूछ रहा है। तो पहले आप क्वेश्चन का मतलब समझ लो, जो जैसा कि मैंने फिगर बनाकर आपको दिखा दिया, इसको गर्म करके 15 से 12 कर दिया, 3 लीटर पानी को वेपोराइज्ड कर दिया और इसमें Percentage पता है आपको, इसमें Percentage फाइंड आउट करना है। और अगर इसका Percentage पता लग जाएगा तो 100 में से घटा दोगे तो वाटर का भी Percentage आपको मिल जाएगा। तो बात सिर्फ यही है कि हमें इसका Percentage फाइंड आउट करना है कि वो कितना होगा। तो देखो ऐसे सवालों में कॉन्सेप्ट क्या लगाते हैं। अगर आप एक बर्तन में नमक और पानी डाल दो और उसके बाद उसको गर्म कर दो, तो गर्म करने के बाद क्या कभी ऐसा होता है कि नमक उसमें से उड़ गया, वाष्प बन के नमक उड़ गया? क्या उड़ता है? वाष्पित क्या होगा, नमक होगा कि पानी होगा?
पानी होगा।
पानी।
पानी होगा।
पानी होगा सर।
अगर आप एक चीनी और पानी का घोल बनाओगे और उसको गर्म करोगे तो चीनी जितना था उतना ही रहेगा, लेकिन उसमें क्या हो जाएगा, पानी जो है वो गर्म करने पर वेपोराइज्ड हो जाएगा। पानी केवल उड़ता है, बाकी दूसरा कोई चीज उड़ेगा नहीं। नमक है या चीनी है उस सॉल्यूशन में उतना ही रहेगा जितना आपने डाला था, वो चेंज नहीं होगा। तो आप मुझे बताओ कि इस सिचुएशन में और इस सिचुएशन में कौन ऐसी चीज है जो सेम रहेगा और कौन ऐसी चीज है जो बदलेगा? किसकी क्वांटिटी सेम होगा और किसकी क्वांटिटी बदलेगा?
सॉल्ट की सेम रहेगी वाटर की।
सॉल्ट की क्वांटिटी सेम होगा और वाटर की क्वांटिटी आपका कम हो जाएगा। तो मैं ये कह सकता हूं कि 15 का अगर मैं 4% निकाल लूं, देखो बहुत सिंपल सा सवाल है, एक लाइन का है, 15 का, सॉरी 15 लीटर का अगर मैं का मतलब गुणा 4% निकालूं तो इसमें ये पता लग गया कि 15 लीटर जो सॉल्यूशन है तो 15 का 4% निकालोगे तो ये बताएगा कि ये कितना इसमें नमक है, 4% नमक है, तो ये नमक की क्वांटिटी आपने निकाल लिया 15 का 4%। बोलो हाँ या ना, सही है?
Yes sir.
ठीक है। और जो हमें ये निकालना है, हमें सॉल्ट की Percentage यहां पे निकालना है, तो हम ऐसा करते हैं कि इसको कुछ मान लेते हैं और इसको हम मान लेते हैं x। हमने माना कि यहाँ पे ये x परसेंट है, तो मैं ये कह सकता हूं कि 12 का x परसेंट अगर मैं निकालूं, क्योंकि अब ये मिश्रण तो 12 ही लीटर है, तो 12 का अगर मैं x परसेंट निकालूं तो आप बताओ कि दोनों ही केस में सॉल्ट का जो क्वांटिटी है ये बराबर होगा कि नहीं?
सॉल्ट तो उड़ा नहीं है, सॉल्ट तो उतने का उतना ही है, चेंज हुआ है तो पानी हुआ है। तो आप ये नहीं कह सकते हो कि 15 का छियानवे परसेंट और इसको एक्स मान के 12 का एक्स परसेंट निकालोगे तो वो बराबर नहीं होगा, क्योंकि पानी की क्वांटिटी चेंज हुआ है बट सॉल्ट की क्वांटिटी सेम नहीं हुआ। तो मैंने 15 का 4 परसेंट निकाला और इसमें मान लिया कि सॉल्ट एक्स परसेंट है तो 12 का एक्स परसेंट निकाला और मैं दोनों को बराबर कर दिया, क्योंकि नमक की क्वांटिटी सेम रहेगा इसलिए मैंने ये बराबर किया है। पानी की क्वांटिटी सेम नहीं रहेगा इसलिए पानी की Percentage निकालकर आप बराबर नहीं कर सकते हो। बोलो, बातें आ रही हैं समझ आपको?
जी सर।
तो आप बताओ कि ये परसेंट से परसेंट कट जाएगा दोनों साइड, क्योंकि इधर भी सौ आएगा उधर भी सौ आएगा, गुणा में है तो कट जाएगा, ठीक है। तो आप मुझे बताओ कि ये चार से कटेगा कितनी बार में? तीन बार में। और ये तीन से कटेगा कितनी बार में? पांच बार में। तो इधर बचेगा x और इधर बचेगा आपका फाइव। तो आप कह सकते हो कि इसमें जो चार परसेंट नमक था अब इसमें वो कितना हो जाएगा? पांच परसेंट। और यही इस सवाल का उत्तर है। तो आपके इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है कि जो नया वाला मिश्रण होगा वाष्पित कराने के बाद, उसमें अगर हम नमक की Percentage देखेंगे तो वो पांच परसेंट दिखाई देगा। देखो चार से पांच क्यों हुआ मैं बता रहा हूं। देखो जब पानी ज्यादा था तो उसके तुलना में नमक की Percentage चार था, लेकिन जब आप पानी को कम कर दोगे, एक की क्वांटिटी घटा दोगे, तो उसके तुलना में नमक तो बढ़ा ना, नमक तो उतना ही है लेकिन पानी की तुलना में नमक की Percentage तो ज्यादा होगा, क्योंकि आपने पानी को कम कर दिया। बातें आ रही हैं समझ आपको?
Yes sir.
पानी को अगर आप इसमें और डाल देते, देखो मेरी बात को सुनो, जैसे कि इसमें चार परसेंट नमक है और पानी छियानवे परसेंट है, आप इसको गर्म करके पानी को वाष्पित नहीं कराते, आप क्या करते कि इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देते, तो पानी अगर और डाल देते तो पानी की संख्या बढ़ जाता, नमक तो उतना ही रहता, तो जितना नमक का Percentage था वो और कम हो जाता, क्योंकि पानी के तुलना अगर करोगे नमक से तो पानी बढ़ाओगे तो नमक की Percentage कम होगा, और पानी को अगर कम करोगे तो नमक की Percentage ज्यादा होगा। Percentage बदलेगा लेकिन क्वांटिटी बदलेगा नहीं। क्वांटिटी तो नमक जितना था बेचारा उतना ही रहेगा, वो चेंज हुआ कहां, उसकी Percentage बदल रहा है। बातें आ रही हैं समझ?
जी सर।
तो इस क्वेश्चन का आंसर फाइव परसेंट होगा। इसमें किसी बच्चे को कोई डाउट है? अगर है तो बोलो, और नहीं है तो मैं दूसरे तरीके से भी इसको समझाऊंगा, एक मेथड से और। मिटाऊं इसको, ये तो बेस्ट तरीका है, अगर इसको आप फॉलो करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और एग्जाम में आपको ये सब फिगर बनाने की जरूरत नहीं है, आपको सीधे ये वाला लाइन लिखना है, ये वाला जो मैंने लिखा, ये इतने में आपको आंसर निकाल लेना है। बाकी चीजें आपको अपने मन में सोचना है कि क्या हो रहा है। ये तो मेरे को समझाना था तो मैंने फिगर बना के आपको समझाया। आगे बढ़ते हैं, ज्यादा आपसे मैं पूछूंगा तो आप बोलोगे नहीं और बात बनेगी नहीं, उससे बढ़िया कि आगे बढ़ा जाए।
चलो एक क्वेश्चन, सॉरी इसी क्वेश्चन को आपको दोबारा से बताता हूं, एक दूसरे मेथड से मैं बताता हूं, ध्यान से सीखो और समझो। दो मेथड से बताने का मतलब है कि एक से तो सीख ही जाओगे, और फिर भी नहीं सीखते हो तो क्या ही करूं मैं, कितना कोई आप पे मेहनत करे बताओ, पूरी कोशिश तो हम कर ही रहे हैं। चलो देखो, ऐसा करो आप कि इस क्वेश्चन को लगाने के लिए जो आपने सॉल्यूशन लिया था पंद्रह लीटर का, इसमें आपने रखा था सॉल्ट प्लस वाटर, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं कि ये फोर परसेंट है और ये नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी सिक्स परसेंट है, तो चार और नाइन्टी सिक्स का रेशियो क्या बनेगा? एक और चौबीस का रेशियो बनेगा, हाँ या ना? बोलो, रेशियो बताओ भाई, रेशियो आपको समझ आया कि नहीं? नहीं समझ आया, कुछ बोल नहीं रहा आप लोग।
जी सर, रेशियो यही होगा वन।
आया सर।
तो इतना टाइम क्यों लग रहा है आप लोग को बोलने में? फटाफट बोलोगे तो आपका टाइम बचेगा ना। सॉल्ट और वाटर का अगर मैं इस बार रेशियो की बात कर रहा हूं, Percentage की बात नहीं कर रहा हूं। देखो रेशियो सोचने का एक और भी तरीका है, मैं आपको समझा देता हूं। नमक कितना परसेंट दिया? चार परसेंट। आप बताओ चार परसेंट को आप क्या लिख सकते हो? एक बटा पच्चीस लिख सकते हो,
जी सर।
ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है कि अगर चार परसेंट नमक है तो जो ऊपर वाला भाग है वो किसका है? नमक का है, यानी कि एक भाग नमक है। अब अगर टोटल मिश्रण आपका पच्चीस है जिसमें एक भाग नमक है, तो बाकी का नमक को अगर निकाल दे टोटल में से तो चौबीस भाग क्या है? पानी है। तो यहाँ पे एक और चौबीस का रेशियो बनेगा। इसमें किसी भी बच्चे को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये आप ऐसे भी सोच सकते हो, या मैंने बोला था कि अगर चार परसेंट नमक है तो छियानवे परसेंट आपका पानी है, तो इस दोनों का अगर आप रेशियो बनाओगे तो खुद ही समझ आ जाएगा चौबीस चौके क्या होता है, छियानवे, तो एक और चौबीस का रेशियो होगा, ठीक। अब इसको अगर हम गर्म करके और इसको वाष्पित कराएँगे तो ध्यान देना कि ये पंद्रह से बारह लीटर होगा, पंद्रह से बारह लीटर होगा, ठीक है। आप बताओ कि एक और चौबीस का जो रेशियो है, आप कह सकते हो कि चौबीस और एक मिलकर पच्चीस होगा और पच्चीस की वैल्यू पंद्रह लीटर के बराबर है, हाँ या ना?
जी सर।
पच्चीस की वैल्यू पंद्रह लीटर के बराबर है। तो अगर मैं कहूं कि एक का मान बताओ, तो एक का मान निकालोगे तो आप क्या करोगे, पंद्रह बटे पच्चीस लीटर। बोलो हाँ या ना?
जी सर।
ठीक है, ये जब सॉल्व करोगे तो कितना आएगा? पंद्रह बटे पच्चीस कितना होता है? पांच तीन पंद्रह, पांच पच्चे पच्चीस, तीन बटे पांच लीटर हो गया,
थ्री बाई फाइव। जी सर।
तीन बटे पांच लीटर। तो आप कह सकते हो कि पंद्रह लीटर में से तीन बटे पांच लीटर जो है वो क्या है आपका? सॉल्ट है। तो इस वन की वैल्यू आपका आया तीन बटे पांच। तो आप कह सकते हो कि जितना सॉल्ट यहाँ पे तीन बटे पांच लीटर है उतना ही सॉल्ट यहाँ भी होगा। यानी सॉल्ट और वाटर का अगर हम रेशियो की बात करें तो यहाँ पे आपका ये तीन बटे पांच लीटर ही होगा। होगा कि नहीं? सॉल्ट तो उतना ही रहेगा ना, जितना इस बर्तन में था तीन बटे पांच लीटर उतना ही उस बर्तन में होगा तीन बटे पांच, वो नहीं बदलेगा। क्लियर हो रहा है? बोलो भाई, तुम सब कुछ बोल ही नहीं रहे हो।
यस सर।
नहीं समझ आ रहा है बच्चों को? और सब बच्चा क्यों नहीं बोल रहा है?
पता नहीं।
बंद कर दे क्लास, ना पढ़ाए अभी।
नो सर, पढ़ाइए।
तो बच्चे बोल क्यों नहीं रहे हैं?
सर।
आ रहा है सर, समझ आ रहा है।
तीन बटे पांच यहाँ पे सॉल्ट होगा। अब मुझे बताओ कि अगर पूरा मिश्रण बारह लीटर है तो बारह में से अगर मैं तीन बटे पांच को घटा दूं तो जो बचेगा वो पानी का मात्रा होगा, पानी का क्वांटिटी होगा। तो बारह पच्चीस साठ और साठ में से तीन घटेगा तो आप बोलोगे कि सत्तावन बटे पांच, fifty seven upon five litre इसमें पानी, पानी है।
यस सर, वो पानी का क्वांटिटी। fifty seven point फाइव।
ठीक है, अब इस बार हमें ये बताना है कि जो हमारा, अ, इसमें सॉल्ट है वो कितना परसेंट है। तो देखो परसेंट निकालने के लिए तो मुझे लगता है कि इसको जरूरत नहीं था आपको निकालने का। आप सीधे कह दो कि अगर इतना लीटर सॉल्ट है, तीन बटे पांच लीटर सॉल्ट है, तो इसकी Percentage हमें इस बार किस पे देखना है? पंद्रह पे नहीं, पंद्रह पे निकालोगे तो, तो फिर से चार परसेंट आएगा। इस बार कितने पे देखना है? बारह पे, और गुणे सौ।
यस सर, बारह सौ।
इसको हल करके देखो, तीन चौके बारह, और ये पांच से कटेगा तो बीस बचे सौ, और बीस को चार से भाग करोगे तो क्या आएगा? फाइव परसेंट। तो देखो कि आंसर फाइव परसेंट ही आया था। तो ये वाला कैलकुलेशन करने की आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि आपने ये देख लिया कि भाई एक और चौबीस का रेशियो है, तो एक और चौबीस मिलकर पच्चीस होता है, तो पच्चीस का मान इस क्वेश्चन में पंद्रह लीटर के बराबर है। तो अगर हम एक का मान निकालेंगे तो तीन बटे पांच आएगा, और एक बराबर है सॉल्ट के, तो आप कह सकते हो कि तीन बटे पांच लीटर सॉल्ट इस बर्तन में है, तो इतना ही सॉल्ट इस बर्तन में भी होगा। लेकिन अगर मुझे इसकी Percentage बतानी है तो तीन बटे पांच को हम बारह पे निकालेंगे कि तीन बटे पांच की वैल्यू बारह का कितना परसेंट है, तो तीन बटे पांच बटे बारह गुणे सौ, तो वो आपको दे देगा फाइव परसेंट। तो इसमें चार परसेंट है, उसमें पांच परसेंट हो गया, क्योंकि इसमें आप पंद्रह पे देख रहे थे और इसमें आप किस पे देख रहे हो, बारह पे, तो इसलिए Percentage बदल गया। कौन सा मेथड आपको सही लगा, पहला वाला कि ये वाला?
सर पहला वाला।
पहला वाला सर।
तो उसी को फॉलो करो, उसी को फॉलो
पहला वाला ठीक है।
जी सर।
करो, ऐसा नहीं है, समझ का बस डिफरेंस है। अगर आप इसको समझ जाओगे तो ये भी आसान है, रेशियो है, टफ नहीं है। चलो कोई नहीं, आगे बढ़ता हूं मैं, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो क्लास में आपको जो आज क्वेश्चन समझाया वो सब समझ आया?
Yes sir.
ठीक है।
Yes sir.
टाइप फोर में किसी बच्चे को कोई डाउट है? आप लोग एक काम करना कि टाइप फोर के क्वेश्चंस को फिर से दोबारा से लगाना और उसके बाद टाइप फाइव पे आना। टाइप फाइव का जो मैंने आपको क्वेश्चन बताया था, अगर आ, सही से मैं बात करूं तो जो पहला तरीका मैंने बताया था आपको कि पंद्रह का चार परसेंट और उधर एक्स मान के लिख दो, बारह का एक्स परसेंट बराबर कर दोगे और एक्स का मान निकाल लोगे, आंसर आ जाएगा, सीधे पांच परसेंट पे पहुंचाएगा।
Yes sir.
और वो बेस्ट तरीका है, एक लाइन में आंसर आपको देगा। और ये हमेशा ध्यान रखना कि अगर जब भी इस टाइप का मिश्रण का क्वेश्चन पूछता है तो आपको एक एनालिसिस ये करना होगा कि किसकी क्वांटिटी दोनों केस में बराबर रहेगा। जैसे पानी और नमक का अगर मिश्रण है तो नमक की क्वांटिटी हमेशा बराबर होगा, पानी की क्वांटिटी बराबर नहीं होगा। अगर आप पानी उसमें डालोगे तब भी पानी चेंज होगा और अगर वाष्पित करोगे तब भी पानी ही चेंज होगा, नमक और शुगर आपका सेम रहेगा। तो देखो अब आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर टू आ चुका है। ये टाइप फाइव का क्वेश्चन नंबर टू है और इसको हम लोग देखते हैं कि ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। ध्यान से समझना और इस क्वेश्चन के ऊपर आप इंपॉर्टेंट पहले लिख लो। सबसे पहले काम करो, इंपॉर्टेंट लिखो। ये क्वेश्चन हर एग्जाम में कई बार रिपीट किया, इसलिए मैं बोल रहा हूं। मैं इस यहाँ पे स्टार बना दे रहा हूं, जितना चाहे उतना स्टार बना लो। स्टार का क्या है, चलो ले चले तुम्हें तारों के शहर में। गाना सुने हो?
धरती पे दुनिया में प्यार ना
हैं? क्या कह रहा हो भाई?
सर सूरज सर सूरज पे जाएंगे।
अच्छा सूरज पे जाओगे भाई, तुम भूत हो, तुम कहीं भी जा सकते हो। चलो देखो क्वेश्चन नंबर टू को हम लोग रीड करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि साठ लीटर दूध और पानी के मिश्रण में बीस परसेंट पानी है। देखो बात वैसे ही है कि पूरा क्वांटिटी आपका साठ लीटर है, सिक्सटी लीटर है, और कह रहा है कि उसमें दूध और पानी का मिश्रण है, लेकिन अगर उसमें से सिर्फ पानी की बात कर रहा है कि बीस परसेंट पानी है, तो आप बताओ कि बाकी का अस्सी परसेंट क्या है?
दूध है।
दूध है। तो एक बर्तन पहले हम यहाँ तक हम प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, एक बर्तन बनाते हैं हम लोग।
सर दूध है।
ये हमारा एक बर्तन है जिसमें आपका मिल्क और वाटर दो चीजें हैं, मिल्क प्लस वाटर। इसमें आपका पानी की Percentage 20% है, तो आप ये सीधे लिख देना कि 80% जो बाकी का है वो आपका मिल्क है। और ये पूरा मिश्रण कितना लीटर है, तो आप बोलोगे कि ये पूरा मिश्रण 60 लीटर है, 60 लीटर है। अब आगे कह रहा है कि मिश्रण में कितना लीटर पानी और मिला देना चाहिए। आपसे कह रहा है कि जो ये 60 लीटर का मिश्रण है इसमें पानी मिलाओ, आप पानी और मिलाओ। तो मान लो कि मैं इसमें एक्स लीटर पानी मिला देता हूं, क्योंकि हमें यही पता नहीं है कि इसमें कितना लीटर पानी और मिलाना है। कह रहा है कि मिश्रण में कितना लीटर पानी और मिला देना चाहिए कि बने मिश्रण में पानी की मात्रा 25% हो जाए। तो मिलाने के बाद जो हमारा मिश्रण बने उसमें आपका जो पानी की Percentage हो वो 25 हो जाए। तो अगर पानी की Percentage यहाँ पे 25 कर दोगे तो मिल्क का Percentage कितना रहेगा, 75% रहेगा। 25 अगर वो होगा तो 25% आपका वाटर है, तो 75 आपका मिल्क होगा।
Yes sir. Yes sir.
ध्यान से समझो कि पिछले सवाल में और इस सवाल में डिफरेंस क्या है। देखो पिछले सवाल में ये Percentage आपको दोनों पता चल गया था कि सॉल्ट 4% है और पानी 96% है, पता चल गया था,
जी।
ठीक है। पिछले सवाल में आपको यह भी पता था कि 15 लीटर है, दिया था,
यस सर।
बोलो।
जी सर।
Yes sir.
और पिछले सवाल में यह भी दिया था कि जब हम इसको गर्म करेंगे तो पानी कम हो जाएगा, और वो 3 लीटर से कम हो रहा था और यहाँ पे 12 आ गया था। उस सवाल में मैंने यहाँ पे 3 दिखाया नहीं था, लेकिन समझो कि बात तो वही थी ना कि 15 से 3 लीटर कम किया था और यहाँ पे डायरेक्टली क्या लिख दिया था, 12 लिख दिया था।
यस सर। बारह।
और उसके बाद देखो कि उस क्वेश्चन में आपसे सॉल्ट की Percentage पूछ लिया था, यहाँ पे Percentage कुछ भी दिया नहीं था, उसमें Percentage नहीं दिया था, लेकिन कितना लीटर पानी उड़ गया था ये 3 लीटर यहाँ पे दिया था। अब इस सवाल में देखो सेम चीज है, फर्क सिर्फ इतना ही है कि इसमें ये भी Percentage आपको बता दिया दोनों, और यहाँ से भी आपको दोनों Percentage पता लग रहा है कि ये 75 होगा ये 25 होगा। फर्क ये है कि उसमें 3 लीटर यहाँ दिया था, इस बार ये नहीं दिया है। इस बार आपसे कह रहा है कि बताओ कि यहाँ पे कितना लीटर पानी मिलाएँ कि आपका Percentage ये हो जाए, यानी कि आंसर दे दिया है और इस बार क्वेश्चन वाली बात पूछ लिया है कि कितना लीटर पानी मिलाएँ। तो पिछले सवाल में पानी को उड़ा रहा था, गर्म करके पानी की क्वांटिटी कम किया था। इस बार कह रहा है कि आपको गर्म करके पानी को उड़ाना नहीं है, क्या करना है, पानी और मिला देना है। तो हमने मान लिया कि 60 लीटर शुरुआत में मिश्रण था और इसमें x लीटर पानी मिला दिया, तो अब बताओ कि ये सॉल्यूशन कितना लीटर हो जाएगा, 60 प्लस एक्स लीटर हो जाएगा,
मिला देना। साठ plus x. Yes sir.
60 प्लस एक्स लीटर हो जाएगा। क्लियर बात?
बोलो भाई।
Yes sir.
ठीक है, अब बताओ कि अगर इस बर्तन में दूध और पानी रखा है, आपने क्या किया कि उसमें और पानी डाल दिया, तो एक नया मिश्रण बन गया दूध और पानी का। तो आप बताओ कि इसमें किसकी मात्रा सेम रहेगा, किसकी क्वांटिटी बदलेगा और किसकी क्वांटिटी नहीं बदलेगा? बोलो। Percentage की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं किसकी क्वांटिटी बदलेगा, किसका क्वांटिटी सेम रहेगा, किसका बदलेगा।
सिक्सटी प्लस एक्स का बदल जाए सर।
देखो मेरी बात को सुनो भाई, आपने इस बर्तन में पानी डाला है तो पानी जितना पहले था अब उससे ज्यादा हो जाएगा, लेकिन जितना दूध पहले था बाद में भी तो दूध की क्वांटिटी तो उतना ही रहेगा कि वो भी बदल रहा है, उसका Percentage बदलेगा लेकिन उसकी क्वांटिटी कहां बदला। अगर आपने एक बर्तन में पांच लीटर दूध रखा है और दस लीटर पानी मिला दिया, तो पांच लीटर दूध दस लीटर पानी मिलकर पंद्रह लीटर हुआ। आपने क्या किया कि बाद में पांच लीटर और पानी डाल दिया, तो दूध तो पांच का पांच ही रहा ना, पानी हो गया दस से पंद्रह।
Yes sir.
तो दूध तो शुरुआत में भी पांच लीटर था,
जी सर।
दूध
अभी भी पांच लीटर है, पानी मिला दिया आपने, सॉल्यूशन को बढ़ा दिया, लेकिन दूध तो उसमें पांच ही लीटर आपने खरीद कर डाला था, उसको कहां बढ़ाया। तो आप ये कह सकते हो कि आपने पानी मिलाया है तो जो दूध यहां से निकल कर आएगा और जो दूध यहां से निकल कर आएगा वो दोनों बराबर होगा। तो कैसे
बराबर
जी सेम है।
निकलेगा?
जी सर।
साठ का अस्सी परसेंट, आप लिखोगे साठ का अस्सी परसेंट अगर हम निकाल लेंगे तो इस बर्तन में से दूध कितना मिलेगा, ये निकल गया। और फिर इधर लेकिन हम बात जब करेंगे तो 60 प्लस एक्स का करेंगे, क्योंकि ये इसकी क्वांटिटी 60 प्लस एक्स है, तो 60 प्लस एक्स का कितना परसेंट निकालेंगे, पचहत्तर परसेंट।
पचहत्तर
और इसकी क्वांटिटी को हम क्या कर देंगे, बराबर कर देंगे।
बराबर।
परसेंट से परसेंट कट जाएगा। कौन है ये, बंद करो भाई। परसेंट से परसेंट कट जाएगा। इसके बाद देखो कि पंद्रह के पहाड़ा में आता है पंद्रह पचे पचहत्तर और पंद्रह चौके साठ, ठीक है।
यस सर। पाँच और चार सात
और ये पांच से कट जाएगा अस्सी, तो सोलह पाचे क्या होता है, अस्सी। तो इधर जो गुणा होगा सोलह चौके चौसठ होगा, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर होता है, और इधर कितना है सिक्सटी प्लस एक्स। तो यहां से अगर मैं कहूं कि एक्स का मान निकालो तो सिक्सटी फोर माइनस सिक्सटी यानी ओवरऑल रिजल्ट क्या आएगा, चार लीटर।
फोर फोर
तो आप कह सकते हो कि हमने Percentage को बदलने के लिए कितना लीटर पानी डाला है, चार लीटर पानी डाला है।
चार लीटर।
तो बस मिल गया सॉल्यूशन। ये पहला मेथड है जो आपको उस क्वेश्चन में भी फर्स्ट मेथड से जो सवाल को लगवाया था वही है। ये आपको एग्जाम में सिर्फ इतना ही करना है, मैं बार बार कह रहा हूं, इतने से आपको आंसर निकालना है। ये सब चीजें सिर्फ समझने के लिए है और कुछ नहीं है।
एग्जाम में आपको वहां पे सजाना नहीं है कॉपी को कि बड़ा बढ़िया से लिखें कि एग्जामिनर नंबर दे देगा, ऐसा नहीं है। आपको ये बात समझना है कि 20 परसेंट पानी है तो 80 परसेंट दूध होगा, सीधे लिखोगे 60 का 80 परसेंट, यहां से एक लाइन ये आ जाएगा। उसके बाद कितना लीटर पानी और मिलाए तो 60 में एक्स लीटर पानी मिलाओ, 60 प्लस एक्स, कि पानी की मात्रा 25 हो जाए तो समझ जाओ कि दूध की मात्रा 75 रखना है, तो 60 प्लस एक्स का 75 और उसके बाद इसको हल करके एक्स का मान निकालोगे 4 लीटर आएगा। बातें आई समझ?
जी सर।
हाँ सर।
आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ज्यादा पूछना भी सही नहीं है आपसे। देखो इस सवाल को हम लोग ऐसा करते हैं कि Percentage से, ये तो Percentage से लगाया, इसको रेशियो से लगाते हैं। देखो मेरा समझाने का मतलब ये है कि पिछले सवाल में जब आपने Percentage लगाया तो आपको पहला मेथड इजी लगा, सेकंड मेथड आपको टफ लगा। अब देखो कि इस सवाल में भी दोनों बताते हैं और आप फिर डिसाइड करना कि कौन सा आसान है। कहाँ गया भाई, क्या चक्कर है इसका? चक्कर बड़ा खतरनाक होता है, है? चक्कर नहीं होना चाहिए भाई। चलो देखो,
सर येलो या ग्रीन कलर से बताइए।
ब्लू कलर नहीं दिख रहा है तुम्हें, हैं?
सर दिख रहा है मतलब रेड वे और पिंक ये सब ना मतलब थोड़ा मिक्स हो, वो हो जा रहा है मतलब येलो और ग्रीन से थोड़ा क्लियर वर्ड आ रहा है।
हाँ, क्या? चलो देखो, 60 लीटर दूध और पानी का मिश्रण था। फिर से हम बनाते हैं फिगर, और इस बार हम लोग Percentage लेकर नहीं चलेंगे, रेशियो लिखेंगे, मिल्क और वाटर। आप बताओ कि अगर 20 परसेंट वाटर है और 80 परसेंट ये है तो रेशियो 4 और 1 का बनेगा कि नहीं?
चार और एक का।
चिल्ला कहाँ रही हो भाई? और ये कितने, तो ऐसा तो लग ही नहीं रहा कि तुम्हारे को बुखार हुआ है, है? 60 लीटर और ये 4 और 1 का रेशियो है, ठीक है। इसमें हमने क्या किया कि एक्स लीटर पानी डालना है, छोड़ो वो पानी कितना डालना है वो छोड़ो, तुम मत डालो। मिल्क और वाटर का इसमें रेशियो बताओ क्या बनेगा। जब इसमें पानी 25 है तो ये 75 होगा, तो आप बोल सकते हो कि रेशियो जो बनेगा 3 और 1 का बनेगा।
थ्री और वन का।
75 और 25 का अनुपात क्या बनेगा, 3 अनुपात 1। चलो ठीक है, अब आप क्या करो कि 4 अनुपात 1 में इस 60 को बांट दो, तो आप बोलोगे कि 4 और 1 मिलकर 5 होगा, 5 बराबर है 60 के, तो 1 बराबर कितना आएगा, 5 बराबर 60 है तो 1 का मान कितना होगा,
बारह।
12 होगा। तो अगर 1 का मान 12 होगा तो आप मुझे बताओ कि इस 4 का मान कितना होगा, अड़तालीस लीटर होगा।
अड़तालीस लीटर।
यानी आपने ये देख लिया कि इस बर्तन में दूध और पानी अगर 60 लीटर है तो इसमें 48 लीटर दूध है और कह सकते हो कि बाकी के 12 लीटर इसमें क्या है? पानी है। तो इधर दिखा दो कि 12 लीटर इसमें पानी है। मतलब कुछ करना नहीं था, सिंपली आपको रेशियो बनाकर और इस अनुपात में इस 60 लीटर को बांट देना है कि कितना दूध और कितना पानी है, अलग अलग कर दिया आपने, ठीक है। अब जब हम इसकी बात करेंगे तो देखो आपने जो क्वांटिटी मिल्क का लिया है 48, इस बर्तन में भी मिल्क कितना होगा? वो तो 48 ही रहेगा, ये तो चेंज होगा नहीं।
फोर्टी एट।
आप पानी मिला रहे हो तो पानी जो है ये 12 से बढ़ जाएगा।
जी सर।
पानी की अगर हम बात करें तो इसमें 12 लीटर था, आप उसमें और भी पानी डालोगे तो पानी की क्वांटिटी यहाँ पे दूसरा आएगा, लेकिन दूध उसमें भी 48 लीटर था और ये इसमें भी 48 लीटर ही रहेगा। अब मुझे बताओ ये 48 कितने बराबर है? तीन का मान है। आप कह सकते हो कि इस क्वेश्चन में तीन का मान 48 हो गया। अब रेशियो में तीन का मान क्वांटिटी में कितने के बराबर हो गया?
फोर्टी एट के सर।
तो अगर तीन की वैल्यू 48 होगा तो वन की वैल्यू कितना आएगा? तीन सामान की कीमत 48 है तो एक सामान की कीमत कितना आएगा? वाह गधे वाह, सब गधे हैं सब। तीन सामान की कीमत 48 रुपया है तो एक सामान की कीमत कितना होगा?
सोलह। सोलह।
सोलह
तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूं कि ये 16 होगा,
फोर सिक्स। जी सर।
ये 16 लीटर होगा। अब तुम खुद देख लो कि उस बर्तन में पानी 12 था और अब वो 16 हो गया, तो ऐड कितना हुआ है? ऐड कितना हुआ है?
चार
फोर सर।
तो चार ही लीटर तो आंसर था।
Yes sir.
तो क्या ये बात तुम्हें समझ नहीं आ रहा? ये रेशियो इतना टफ है, समझने का फर्क है, दिमाग रहेगा तब तो समझोगे। चलो ठीक है, अगला क्वेश्चन एक आता है थर्ड नंबर, और इस क्वेश्चन को आप लोग का होमवर्क मैं दे रहा हूं, इसको नहीं बताऊंगा मैं, एक होमवर्क रहेगा तुम लोग का, और इसको तुम लोग खुद करोगे, नहीं लगेगा तो कल मैं बताऊंगा। बहुत तुम लोग फ्री रहते हो आजकल, पढ़ते लिखते नहीं हो, दिन भर घूमते रहते हो। क्वेश्चन नंबर थ्री मैं पढ़ दे रहा हूं। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है कि ताजे फल में 68% पानी है। मान लो कि आपने कोई फल को उतारा पेड़ से और उस टाइम एकदम बिल्कुल ताजा था, तो उसमें पानी 68% है, तो आप कह सकते हो कि बाकी का जो बच गया कितना परसेंट बचा? 68% अगर पानी है तो बाकी कितना बचा?
बत्तीस।
32% बचा। तो वो 32% क्या होगा?
जी।
अगर कोई फल है, फल में 68% पानी है तो बाकी का 32% उसमें क्या है?
फल है इसमें।
फल का, फल की क्वांटिटी है भाई, खाली पानी का फल नहीं होगा ना, उसमें और भी कुछ होगा। वो नारियल पानी देखो, मान लो एक नारियल पानी है, उसमें अड़सठ परसेंट पानी है और बाकी का उसमें मलाई है, ठीक है, बाकी का बत्तीस परसेंट उसमें मलाई है।
जी सर।
अब कह रहा है कि कहा गया, जबकि सूखे फल में बीस परसेंट पानी है, यानी कि जब वो फल यानी जो नारियल पानी है जब वो सूख जाता है तो उसमें पानी बीस परसेंट हो जाता है और उसमें जो मलाई है वो कितना परसेंट हो जाएगा, अस्सी परसेंट हो जाएगा, ठीक है।
अस्सी परसेंट सर।
अब कह रहा है कि जो ताजा फल है वो आपके पास सौ किलो है, तो बताओ कि सूखा फल कितना किलो उसमें होगा, ये आपको फाइंड आउट करना है। फिगर बना के बता दो क्या कि कैसे करना है, या खुद से करोगे?
नो सर खुद से।
क्वेश्चन को लिख लो, पढ़ लो। ताजे फल में 68 परसेंट पानी है जबकि सूखे फल में 20 परसेंट पानी है, तो 100 किलो ताजे फल से कितना किलो सूखा फल प्राप्त किया जा सकता है? ये एसएससी सीजीएल का क्वेश्चन है, अगर आप बात को सही से समझो तो सीजीएल में पूछा गया ये क्वेश्चन है,
सर आंसर फोर्टी आ रहा है।
ठीक है। क्या
फोर्टी, चालीस।
रट के बता रही हो क्या? हैं?
नो सर, सर हंड्रेड इंटू बत्तीस परसेंट वो किए हैं, फिर उसके बाद इधर इसको एक्स करके फिर अस्सी अस्सी आया था उसका तो अस्सी करके काटे हैं तो चालीस।
रटने से काम होगा, कल बात करेंगे। आगे देखो इंग्लिश में क्वेश्चन क्या कह रहा है, मैं पढ़ दे रहा हूँ। Fresh fruit contains 68% water while dry fruit content, dry मतलब सूखा, dry fruit contain 20% of water, then how many kg of dry fruit can be obtained from 100 kg of fresh fruit? यानी अगर आपको 100 किलो ताजा फल दे दिया जाए तो उसको सुखाने के बाद आप कितना किलो फल निकाल सकते हो, ये सवाल है। इसको करके आप आओगे। ऑल द बेस्ट आप सबको इस सवाल के लिए। देखते हैं कि कल जो आंसर आता है उसमें कौन बच्चा सबसे बेस्ट एक्सप्लेनेशन देता है। आपके पास दो तरीके मैंने दिया है, दो मेथड दिया है, एक Percentage और दूसरा रेशियो।
चालीस आएगा सर।
और मैं चाहता हूं कि आप दोनों से सीखो, नॉट कि एक सिंगल मेथड आपको आए। आपको अगर किसी क्वेश्चन को लगाना हो तो आपके पास भी नंबर ऑफ मेथड्स हो। सिर्फ एक मेथड तो मेथड होता है, लेकिन मेथड्स जब हम बोलते हैं जब आपके पास एक से ज्यादा तरीका होता है, आपको खुद में अच्छा लगेगा कि चलो मुझे किसी सवाल को लगाने का दो दो तीन तीन तरीके आते हैं। तो सीखो ना, टाइम की कमी है क्या? 24 घंटे का आपके पास टाइम है, हर किसी के पास 24 घंटे का टाइम है, यूटिलाइज करो, पढ़ो, ठीक है। टाइम को किल मत करो, वो किल तो नहीं कहें, बोलते हैं टाइम को वेस्ट ना करो, टाइम खराब बिल्कुल ना करो। जितना ज्यादा आपको टाइम मिलता है सिर्फ और सिर्फ अपने स्टडी पर टाइम दो, क्योंकि आपका जो वर्क है वो है सिर्फ पढ़ाई और कोई वर्क नहीं है आपकी लाइफ में। बाकी आपके पास अगर कुछ और आप बोलते हो तो वो है सिर्फ बहाना और कुछ भी नहीं है, ठीक है। हर चीज के लिए इंसान टाइम निकाल सकता है।
पढ़ाई के साथ साथ आप दूसरा काम भी कर सकते हो, लेकिन उसमें आपका पढ़ाई डिस्टर्ब नहीं होगा। अगर आप चाहते हो तो, अगर आप चाहते हो कि मेरा पढ़ाई डिस्टर्ब हो तो वो होगा। सब कुछ आपके माइंड पर डिपेंड करता है, किसी और के माइंड पर डिपेंड नहीं करता है। मेरे कहने से कुछ नहीं होगा जब तक आप खुद नहीं चाहोगे कि मुझे पढ़ना है। मैं लाख समझा दूं आपके दिमाग पे असर नहीं पड़ेगा जब तक आपका खुद से अंदर से वो फीलिंग नहीं आएगी कि नहीं मुझे पढ़ना है, मुझे लाइफ में कुछ करना है। समझाने वाले आपको बहुत मिलेंगे, ठीक है, लेकिन करना सिर्फ आपको है। तो कल की क्लास में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करके और बात करेंगे टाइप सिक्स की। बहुत जल्दी अब आपका Percentage मैं खत्म करूंगा और आप लोग प्रैक्टिस करते रहो, क्वेश्चंस लगाते रहो। बाकी जो भी आपके पास क्वेश्चन होगा फ्राइडे की क्लास में आप मुझे देना, मैं आपको समझाऊंगा, बताऊंगा, और फिर इसके बाद हम लोग शुरू करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है। तो आप लोग अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए। हम आपसे मुलाकात करते हैं कल की क्लास में। Bye bye, take care.
Thank you sir.